Hey my lovely people, welcome back to my channel and this is a friend Vaishnavi. I'm so sorry for such, such a long gap for my videos. और लास्ट एग्ज़ाम है हम लोग का homescience एटीन्थ सितंबर को और इसीलिए मैं homescience का एक फोर्थ सेमेस्टर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आई हूँ जो कि हमारा पेपर ए interiordesigning से है। एंड ये क्वेश्चन ऐसा है कि अगर आप इसको प्रिपेयर कर लो तो आपके टेन से ट्वेंटी मार्क्स जो हैं वो फिक्स्ड हो जाएंगे आपके मेन एग्ज़ाम में, थ्योरी एग्ज़ाम में। क्वेश्चन ये है कि home क्या होता है, what is a home, और अगर आपको किसी हाउस के या फिर किसी बिल्डिंग के लिए अगर site selection करनी है तो आपको कौन से factors माइंड में रखने चाहिए while selecting the site. So without any delay we should start. Home क्या करता है, रेफ़र करता है टिपिकली। पहले तो हम डिस्कस कर लेते हैं सीधे सीधे कि difference between a house and a home. House और home में क्या डिफरेंस होता है। तो अगर आप नॉर्मली एक बिल्डिंग तैयार कर रहे हो, उसमें अभी कोई रह नहीं रहा है, बस एक स्ट्रक्चर है, बिल्डिंग आप तैयार कर रहे हो, तो वो आपका हाउस कहलाता है, जस्ट अ फिजिकल स्ट्रक्चर जहाँ पे अभी कोई रह नहीं रहा है, ठीक है। बट आप रहने के लिए तो बनवा रहे हो, बट अभी वहाँ पे कोई रह नहीं रहा है, ओके। बट home क्या होता है, एक इमोशनल और पर्सनल कनेक्शन के साथ जब उसके अंदर लोग रहते हैं, फॉर एग्जांपल फैमिली, फ्रेंड्स, या फिर उनके अन-, उनके बीच में कोई ना कोई रिलेशनशिप इस्टेब्लिश्ड होता है, और जब वो लोग उसमें रहते हैं कंफर्ट के साथ, बिलोंगिंग के साथ, पर्सनलाइजेशन के साथ, मतलब उसको पूरा एक चेंज कर देते हैं, एक नॉर्मल बिल्डिंग से उसको एक, उसका पूरा रूपांतरण कर देते हैं, उसको बोलते हैं home, ठीक है। सिंपली we can say कि एक स्ट्रक्चरल रिप्रेजेंटेशन है वो हाउस हो जाता है, और उसी हाउस में, उसी बिल्डिंग में जब कुछ लोग रहते हैं, आपस में उनका कुछ रिलेशन होता है, प्यार से मिलजुल कर घर को सजा कर अच्छे से लग रहते हैं, that is called the home. तो ये दोनों डेफिनेशंस ऑलमोस्ट सेम हैं। home क्या करता है, टिपिकली रिप्रेजेंट करता है जब एक ग्रुप ऑफ पीपल जो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, उनके पास सेंस ऑफ बिलोंगिंग है, कंफर्टली एक दूसरे के साथ वो रह रहे हैं, जहाँ पर वो आराम कर सकते हैं, एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड कर सकते हैं, पर्सनल इन्वायरमेंट क्रिएट कर सकते हैं, वो आपका home होता है। तो ये आपका डेफिनेशन हो गया। इसके बाद आता है factors affecting the selection of site. अब ये जो मेन पार्ट है इस क्वेश्चन का, उस पर आते हैं कि आप जब किसी भी बिल्डिंग के लिए site selection करने जा रहे हो तो आपको किस पॉइंट्स को अपने माइंड में रखने चाहिए। पहला है लोकेशन। हम कहीं भी जाते हैं तो हम सबसे पहले लोकेशन ढूंढते हैं कि जो हमारा स्कूल है, वर्क प्लेस है, शॉपिंग सेंटर है, या कोई भी दूसरी जो भी हमें फैसिलिटीज़ चाहिए, शॉपिंग मॉल्स, मार्केट, बैंक वगैरह सब नज़दीक हो। तो सबसे पहले हमें ये देखना चाहिए कि लोकेशन अच्छी हो, ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो अपने किसी भी काम को कैरी आउट करने के लिए। साथ ही साथ मेजर रोड्स और पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन के साथ इसका एक्सेस हम लोग ज़रूर देखते हैं कि रोड से अच्छा कनेक्टिविटी हो, ताकि हम लोगों को कहीं भी आने जाने में दिक्कत ना हो।
सेकेंड आता है क्लाइमेट एंड वेदर। जिधर भी हम लोग अपना लोकेशन रखना चाहते हैं, साइट रखना चाहते हैं, हम वहाँ का वेदर और क्लाइमेट पहले से चेक कर लेते हैं। मतलब कि टेम्परेचर कैसा रहता है, वहाँ पे वेदर कंडीशंस क्या रहती हैं, ह्यूमिडिटी ज़्यादा रहती है या नहीं, बारिश ज़्यादा होती है, तो उसको हम पहले क्लैरिफाई कर लेते हैं। Third is the topography. Topography क्या होता है, ज़मीन की बनावट कैसी है। कुछ कुछ ज़मीनें होती हैं ढलान वाली होती है, कुछ कुछ ज़मीनें होती हैं ऊंचाई होती है, कुछ कुछ ज़मीनें होती हैं बिल्कुल फ्लैट होती हैं। तो वहाँ पे हमें उसका एक तो बनावट देख लेनी है। Second thing is a soil quality. कहीं कहीं ज़मीन सैंडी होती है, सैंडी सॉइल में स्टेबिलिटी नहीं होती है, कहीं की सॉइल क्ले ही होती है और कहीं की सॉइल नॉर्मल होती है, तो उसके हिसाब से हमें देख लेना है अपने यूसेज के हिसाब से। ड्रेनेज पैटर्न कैसा है, ड्रेनेज मतलब कि पानी कहीं आके आपके उस ज़मीन के आसपास इकट्ठा तो नहीं हो जाएगा बाढ़ वगैरह की कंडीशंस में या फिर रेन में आपके ज़मीन के आसपास पानी इकट्ठा हो, अगर हो भी रहा है तो उसके निकालने के चांसेस, ये सब हमें देख लेना होता है। ओके, फ्लडिंग, लैंडस्लाइड्स, उसका एक तरह से चेक कर लेना चाहिए कि किसी भी नेचुरल कैलेमिटी में आपकी ये ज़मीन कितनी आपके लिए सेफ़ हो सकती है। Third is the orientation. Orientation मतलब अब हमें डिसाइड करना है कि हमारा घर का एक रिप्रेजेंटेशन कैसा होगा। इसमें हम क्या इंश्योर करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा नेचुरल लाइट आए आपके, नेचुरल एयर आए आपके घर में, और उसके हिसाब से ही हम विंड विंड्स के वेंटिलेशन के अकॉर्डिंग ही हम अपने घर को डिज़ाइन करवाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप ऐसे एरिया में रह रहे हो जहाँ पे wind east to west flow कर रही है, तो आप अपने घर को उसी हिसाब से बनवाओगे। नेक्स्ट आता है सेफ्टी एंड सिक्योरिटी। अगर आप एक घर बनाने जा रहे हैं तो आप ऐसे इलाके में बनवाएंगे जहाँ पे आपकी सेफ्टी और सिक्योरिटी रहे। अब आप जंगल में तो जाके बनवाएंगे नहीं, तो हमें ये इंश्योर करना होता है कि जिस एरिया में आप घर बनवाने जा रहे हो या कोई भी बिल्डिंग बनवाने जा रहे हो, वहाँ पे क्राइम रेट कैसा है, जनरल सेफ्टी कैसी है। मान लीजिए कभी पेरेंट्स गार्जियन घर से बाहर जाते हैं तो जो बाकी बच्चे लोग हैं, लेडीज़ हैं या फिर चिल्ड्रन हैं, वो सेफ़ रहें या ना रहें। तो हमें आसपास का नेबरहुड की एक बार चेक कर लेना चाहिए कि नेबरहुड कैसा है, सेफ़ है या फिर नहीं है। नेक्स्ट आता है यूटिलिटीज़ एंड इंफ्रास्ट्रक्चर। जितने भी बेसिक अमेनिटीज़ की हमें ज़रूरत होती है, बेसिक फैसिलिटीज़ की, like water, electricity, gas, sewage, internet connectivity, इन सब का हमें अच्छे से ध्यान रखना चाहिए कि ये सब फैसिलिटीज़ हमें ईज़िली अवेलेबल हो जाएं। फिर आता है zoning and regulations. Zoning and regulations एक थोड़ा सा मतलब एक डिफरेंट टॉपिक हो जाता है, different topic in the sense कि हमारे लिए थोड़ा एक कॉमन टॉपिक से हट के आ जाता है। तो इसमें हमें जितना भी मतलब ये बहुत ज़रूरी पॉइंट है, आपको जितने भी लॉज हैं, जितने भी नियम बने हुए हैं ज़मीन के यूसेज को लेकर के, उन सब चीज़ों से आपको एक तरह से उसमें भी क्लैरिटी कर लेनी चाहिए, आपके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए, ठीक है, ताकि आने वाले टाइम में आपको किसी भी तरह से कुछ झेलना ना पड़े regarding that property, regarding that building और द लैंड।
And last one is the no अभी और भी है सॉरी अमेनिटीज़ और फैसिलिटीज़ की बात करें तो जैसे parks, recreational facilities, hospitals, educational institutions, ये सब पास में रहे या फिर एक कंसिडरेबल डिस्टेंस पर रहे ताकि आप इजीली एक्सेस कर पाओ। फिर आता है कम्युनिटी एंड इन्वायरमेंट। ऐसे जगह आपकी बिल्डिंग होनी चाहिए जहाँ पे मतलब अच्छे लोग रहते हों, ज़्यादा शोर शराबा ना रहता हो, पॉल्यूशन कम हो और ओवरऑल जो आसपास का इन्वायरमेंट है वो सूटेबल हो। इसके बाद आता है future development. Future development means कि आने वाले टाइम में आप उस प्रॉपर्टी को लेकर कुछ करना चाहते हो। फॉर एग्जांपल मान लो आपने अभी के लिए वो ज़मीन ले ली और आपने नॉर्मली उसकी बाउंड्री करवा दी, तो उस ज़मीन में इतना आपको देख लेना चाहिए कि आपका फ्यूचर, अगर मान लो आप वहाँ पर in the future for example आप वहाँ स्कूल बनवाना चाहते हो तो क्या वो प्रॉपर्टी उसके अकॉर्डिंग है या नहीं है। आप फ्लैट बनवाना चाहते हो तो क्या वो प्रॉपर्टी उसके लायक सूटेबल है या नहीं है, तो उसको भी माइंड में रख के ज़मीन लेनी चाहिए अगर आपके पास वो पर्सपेक्टिव है तो। एंड फाइनली लास्ट पॉइंट हमारा कॉस्ट एंड बजट। साइट जो है वो एटलीस्ट अफोर्डेबल होना चाहिए, ज़्यादा महँगा ना ज़्यादा सस्ता, अफोर्डेबल होना चाहिए। लैंड कॉस्ट और प्रॉपर्टी टैक्स वगैरह जितनी भी चीज़ें हैं इसमें भी सब कुछ क्लैरिटी क्लैरिफाई कर लेना चाहिए। एंड जितने भी इम्प्रूवमेंट्स आपको लग रहे हैं एक नॉमिनल चार्जेस के साथ नॉमिनल बजट बनाकर आप उसको करें। तो हमारा ये पॉइंट संपन्न हुआ, ख़त्म हुआ और आई थिंक सबको समझ आ गया होगा। मैंने बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट में आपको समझाने की कोशिश की है। आप जब इसको लिखेंगे तो, जब आप इसको एक्सप्लेन करेंगे तो एक एक बुलेट पॉइंट जो है वो चार चार पाँच पाँच या छः लाइन का भी जा सकता है। आप उसमें एग्जाम्पल्स ऐड कर सकते हैं तो वो थोड़ा आंसर को अट्रैक्टिव बनाने में हेल्प करता है। और भी क्वेश्चंस के साथ मैं आऊँगी, टिल देन आप लोग इसी से काम चलाइए and I hope it will work for all of you. All the best from my side and you will all do best. Thank you and keep watching and keep supporting, like, share and subscribe to my channel.